ये स्टूडेंट्स अभी जो टॉपिक आपसे डिस्कस करने लगे हैं ये basically industrial hygiene and confined spaces का लास्ट टॉपिक है। इसमें ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हेल्थ एसोसिएशन के हैजर्ड कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स बयान किए गए हैं। यहाँ पे ये देखा गया है कि any organization that uses hazardous material in the workplace is required to fully inform employees, on-site contractor of the hazards and to provide training concerning the safe handling, storage and use of that material. अगर इस स्लाइड को आप गौर से देखें तो इसमें इस बात को बयान किया गया है कि जो कंट्रैक्टर हैं, ऑन साइट एम्प्लॉयज़ हैं। ऑन साइट एम्प्लॉय का मतलब है कि जो एम्प्लॉय जेन्युइन फिजिकली एक्चुअली उस जगह के ऊपर काम कर रहा है उसको ऑन साइट एम्प्लॉय हम बोलते हैं। वो जो ऑन साइट एम्प्लॉयज़ है उसको मुकम्मल कम्युनिकेट करें, एजुकेट करें, ट्रेन करें, गाइड करें, उस बंदे को बताएं कि हमारे इस जो एस ओ पीज़ हैं यहाँ पे स्पेस के हवाले से, लैंड के हवाले से, इस जगह के हवाले से, इस साइट के हवाले से, उस बंदे को मुकम्मल उससे अवेयरनेस होनी चाहिए। अवेयरनेस का क्या फ़ायदा होगा? अगर वो बंदा उन चीज़ों से पहले से अवेयर नहीं होगा, in case of any uncertain situations वो अपने आप को सेफ नहीं कर सकता। अगर वो फुली अवेयर है तो वो अपने आप को सेफ कर सकता है। अब यहाँ पे written hazard communication program organization में डिज़ाइन किए जाते हैं कि हैजर्ड्स के मुतल्लिक वो तमाम चीज़ें रिटन फॉर्म में specific, well shared, well communicated with all the employees, ताकि in case of any uncertain situation कोई प्रॉब्लम अराइज ना हो। Organizations that use hazardous material are required to develop a written program and to communicate applicable elements to its employees and on-site contractor. जो अभी मैं आपको बता रहा था उसकी ये फर्दर एक्सप्लेनेशंस है। An organization's written hazard communication program should contain at least the following elements. पहली बात है कि वर्बल भी हैजर्ड प्रोग्राम हो सकता है, दूसरी बात है कि रिटन भी हो सकता है। बेटर है कि रिटन हो, वेल शेयर्ड हो, बल्कि मेरी ओपिनियन है कि ये डिस्प्ले फॉर्म में अवेलेबल हो। हैजर्डियस मटेरियल, हैजर्डियस कम्युनिकेशन के रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं वो लिखे हुए हों और ये ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर डिस्प्ले हों, ताकि in case of any employee, अगर कोई एम्प्लॉय भूल जाता है तो वहाँ पे पिक्टोरियल इफेक्ट को देख के उस एम्प्लॉय को मालूम हो कि मैंने इस अनसर्टन सिचुएशन में क्या बिहेव करना है।
Dear students, hazards communication program के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो ये हैं। पर्पस एंड ऑब्जेक्टिव। जब भी कोई रिसर्च की जाती है, जब भी कोई रिपोर्ट बनाई जाती है, जब भी कोई पॉलिसी बनाई जाती है, जब भी कोई प्रोग्राम डिज़ाइन किया जाता है, उसका कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव होता है, कोई ना कोई उसका पर्पस होता है। ऑब्जेक्टिव का मतलब डियर स्टूडेंट्स ये होता है desire outcome of an organization. Objective, purpose, why you are going to study this subject. आपका कोई पर्पस होगा ताकि आपको मालूम हो सके हेल्थ सेफ्टी एश्योरेंस के हवाले से, हेल्थ एंड सेफ्टी ऑक्यूपेशन के हवाले से आपको नो हो हो सके। ये हमारे सब्जेक्ट का प्राइमरी पर्पस है। और अगर हम सब्जेक्ट स्टडी करने के बाद इसका पर्पस अचीव नहीं कर सकते, इसका मतलब है कि आप लोग सही रिजल्ट अचीव नहीं कर पा रहे। Inventory list of hazardous chemicals and substances, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो केमिकल भी ऑर्गेनाइजेशन में यूज़ हो रहे हैं उनकी लिस्ट होनी चाहिए, उनके प्रोज एंड कॉन होने चाहिए, उनके मुतल्लिक आपको मैक्सिमम इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि वो कहाँ कहाँ आपके लिए नुकसान का बायस बन सकते हैं। Third, labels and other forms for warning prevention procedure. Warning, आपने देखा होगा कि अगर कोई कंटेनर जा रहा है और उसमें पेट्रोल है, डीजल है, तो उसके पीछे लिखा होता है कि आप इससे फासले पे रहें। क्यों फासले पे रहें? अगर आप उसे कोलैप्स करते हैं तो चांसेस है कि वहाँ पे आग लग सकती है, इसलिए लिखा होता है कि आप उससे फासले पे रहें, इसमें डेंजरस मटेरियल है। इसी तरह ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर मुख्तलिफ वार्निंग साइंस मौजूद होते हैं, in case of any uncertain situation आप उस चीज़ को कंट्रोल कर सकें। Material safety data sheets, procedure and sheets, ये डेली बेसिस पे बनाई जाती हैं, वीकली बेसिस पे बनाई जाती हैं, या ऑर्गेनाइजेशन में once over the period of time बना के रख दी जाती हैं जब तक कि नया केमिकल ना ख़रीदा जाए। इन चारों पॉइंट को अगर आप गौर से देखें, अगर ये चीज़ें लिखी हुई होंगी तो एम्प्लॉय के लिए मेमोराइज करना, अंडरस्टैंड करना आसान होगा। Hazards of non routine task, method of informing. कोई ऐसा टास्क है जो कि रूटीन में नहीं हो रहा, नया टास्क है, अनसर्टन टास्क है, उसके मुतल्लिक भी एम्प्लॉय को एजुकेट करें ताकि एम्प्लॉय को मालूम हो कि ये सिचुएशन पैदा हो गई है तो उसको मैंने कैसे हैंडल करना है। रूटीन के टास्क से तो एम्प्लॉयज़ फेमिलियर होते हैं, लेकिन जो टास्क रूटीन में नहीं हो रहा, उसे फेमिलियर नहीं है, उससे एजुकेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है एम्प्लॉयज़ को। Names of on site contractors, methods of informing. जितने भी ऑन साइट कॉन्ट्रैक्टर हैं जो कि ऑफ एंड ऑन आ सकते हैं, उनके नेम की लिस्ट बना के विद पिक्टोरियल इफेक्ट एम्प्लॉय को दी जानी चाहिए।
ताकि एम्प्लॉय को मालूम हो कि Mister A, Mister B, Mister C organization के कॉन्ट्रैक्टर के तौर पे काम कर रहे हैं। ट्रेनिंग, प्रोसीजर एंड एलिमेंट्स। अगर आप एम्प्लॉय को कंटिन्यूस बेसिस पे ट्रेन नहीं करेंगे तो चांसेस है एम्प्लॉय उस चीज़ के मुतल्लिक मिस कर जाएंगे, वो चीज़ उनके माइंड से स्किप हो जाएगी और जब कोई चीज़ माइंड से स्किप हो जाए तो चांसेस है कि वो किसी सीवियर एक्सीडेंट का बायस बन सकती है। एम्प्लॉयज़ राइट टू नो, ये इंपॉर्टेंट लास्ट स्लाइड है इसके हवाले से, जिसका आगे पिक्टोरियल इफेक्ट मैं आपको बताता हूँ industrial hygiene and confined spaces के हवाले से। डियर स्टूडेंट्स, जब तक एम्प्लॉय को अपना राइट टू नो जानने का हक नहीं होगा उस वक्त तक वो चीज़ों को जानेगा नहीं। राइट टू नो का मतलब ही ये है कि एम्प्लॉय को मालूम होना चाहिए कि ऑर्गेनाइजेशन क्या बना रही है, what they are producing, how they are producing, what chemical they are using, what are the material they are using, what is the raw material further converted into finished product and how it is converted into finished product, what the procedure they are adopting. इन क्वेश्चंस के आंसर एम्प्लॉय को मालूम होने चाहिए। इसी को हम बोलते हैं employees right to know. The purpose is to prevent accident. देखें कितनी खूबसूरत बात है कि मकसद क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन में एक्सीडेंट ना हो, इंजरीज ना हो, एम्प्लॉयज ऑन साइट कॉन्ट्रैक्टर के मुतल्लिक जानें, हैजर्ड्स जो हैं उसके मुतल्लिक जानें और उनको मालूम हो कि जो सब्सटेंसेस यूज़ हो रहे हैं उनको कैसे यूज़ करना है। Those portion of an organization's written hazard communication program that must be shared with employees and on-site contractors are as follows. Hazards product inventory, material safety data sheet, proper labeling, emergency plan, employee training program. ये वही पॉइंट्स हैं जो रिपीट हुए हैं, कुछ नए हैं, लेकिन इन पांचों का मतलब ये है कि एम्प्लॉयज़ राइट टू नो। अगर एम्प्लॉय अपने राइट्स के मुतल्लिक नहीं जानता तो चांसेस है कि एम्प्लॉय को मिस्टेक करेगा। वो स्टार्ट में मिस्टेक है छोटी सी जो अनइंटेंशनली हो गई, उसकी वजह से कोई लिटिल बिट प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन अगर उसको एम्प्लॉय डिटेल में नहीं जानता तो वो लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर कंटिन्यूस प्रॉब्लम का बायस बन सकती है। अब यहाँ पे ये जो पिक्टोरियल इफेक्ट डियर स्टूडेंट्स मैंने आपको दिया है, इसका मतलब ये है कि नो योर राइट्स। आल्दो ये टॉपिक का मतलब सिर्फ राइट्स जानना नहीं है बल्कि ड्यूटी से भी लिंक है, लेकिन इसके इस एस्पेक्ट में हम सिर्फ राइट्स की बात कर रहे हैं। अच्छे एम्प्लॉयज़ अच्छे एम्प्लॉयज़ वो एम्प्लॉयज़ हैं जिनको मालूम हो कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या मटेरियल बन रहा है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या प्रोडक्शन प्रोसेस है, क्या टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, कहाँ पे किसी किस्म के मटेरियल से कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम का बायस चीज़ बन सकती है। इन सब चीज़ों को जानने को हम लोग बोलते हैं employees should know your rights.